केलांचल टाइम्स हर ख़बर पर हमारी नज़र रोड में टोकन वसूली चल रहा है प्रसासन का नज़र नहीं आज दिनांग 27,221 को दुमका जीले के सिकारी पाड़ा प्रखंड के प्रखंड विकास पदाधिकारी, अंचल अधिकारी, ठाना प्रभारी को भारती जनता युवा मोर्शा के प्रखंड नध्यक्ष विकास भगत के नितित में खुले आम रोड में टोकन वसूली को रोपने के लिए आवेदन दिया गया युवा मोर्शा के कारिकरता का कहना है कि दुमका जीवा प्रसासन अवेट तरह से चलाने वाले ओफिसर को भारी रकम देते हैं और इन दिनों किसी कारण से सिकारी पाड़ा में भारी वातरा में गाजा, सराब ले जा रहे हैं प्रसासने कम जोरी के कारण आज वसूली करने में सक्षम हो रहे हैं युवा मोर्शा लगातार प्रयास करेंगे जन्ता का किसी तरह से तकलीफ ना हो आज भारती जन्ता पार्टी के कारे करताओं और युवा मोर्शा के कारे करताओं मौजूद थे दुमका से सुभंकर डंदन की रिबोर्ट जन अंदोलन किया जाएगा और साथ में ये कहना चाहते हैं कि इस तरह की खुले रंग अबाजी इस तरह की जा रही है जो बर्दास के लाइक नहीं है उत्तर प्रदेश से बिहार से बच्छें बगाल से जो ट्रक डैवर आ रहा है तोकन लेने के लिए इसको बात दिक किया ज किलांचल टाइम्स हर ख़बर पर हमारी नज़र